अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहरुख। दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक छोटा सा ट्यूटोरियल दूंगा कि किस तरह से आपको एक प्रोफेशनल की तरह फोटो को एडिट करना है और कौन से ऐप को इस्तेमाल करना है। दोस्तों आज मैं जिस ऐप के बारे में बताने वाला हूं उस ऐप का नाम है google का है यह दोस्तों ऐप, जिसका नाम है snapseed. और यह ऐप दोस्तों पहले तो उतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन नई अपडेट आने के बाद बहुत ही अच्छी ऐप हो गई है और मुझे अब यह बहुत ही अच्छा लगने लगा है। दोस्तों ज़्यादा दिन नहीं हुए मुझे यह ऐप चलाते हुए, लेकिन मैं बता दूं कि मैं इसके क्वालिटी से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस्ड हूँ। चलिए दोस्तों देखते हैं कि यह ऐप आखिर काम कैसे करता है। दोस्तों सबसे पहले अगर आप snapseed को खोलेंगे तो यहाँ पे दिखाएगा google का लोगो और उसके बाद एक ब्लैक सी पूरी स्क्रीन खुल जाएगी और कहेगा कि कहीं भी क्लिक करें कोई फोटो खोलने के लिए। तो आप स्क्रीन पे टैप करेंगे दोस्तों तो आपकी गैलरी खुल जाएगी। आप अपने गैलरी पे टैप करें और आपको जो फोटोज को एडिट करना है आप उन फोटोज पे जाएं। तो जैसे दोस्तों मान लीजिए मुझे इस फोटो को एडिट करना है तो मैं इस फोटो पे क्लिक करूंगा और फिर दोस्तों यह फोटो खुल जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों आप फोटो को या तो यहीं पे डायरेक्टली सेव कर सकते हैं या फिर यहाँ पे जाकर फोटो का डिटेल्स देख सकते हैं या फिर कुछ सेटिंग्स कर सकते हैं। दोस्तों जैसे सेटिंग्स यह है कि इमेज साइजिंग जो है करना है कि नहीं करना। इमेज साइजिंग मतलब डू नॉट रिसाइज पे कर देंगे तो आपकी जो इमेज है वही साइज की रहेगी जो पहले है। और यहाँ पे है दोस्तों कुछ साइजेस, अगर आपको इमेज छोटे बड़े करने हैं तो यहाँ से साइज सेट कर सकते हैं। यहाँ पे है दोस्तों फॉर्मेट एंड क्वालिटी, अगर आप जेपीजी 100% पे रहते हैं तो आपका best photo editing होगा, लेकिन ज़्यादा एमबी का साइज बनेगा। और उसी तरह नीचे करेंगे तो आपका जो photo editing है वो कम एमबी का बनेगा। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि एडिटिंग कैसे करना है। तो यहाँ पे दोस्तों नीचे में मिलता है आपको एडिटर का बटन, आप इस पर जैसे ही टैप करेंगे तो आपके पास कुछ टूल्स मिल जाएगा जहाँ से आप एडिट कर सकते हैं। और दोस्तों ये एक दो टूल्स नहीं है, ये ढेर सारे टूल्स हैं। दोस्तों आप इसमें बहुत सारे कंट्रोल्स कर सकते हैं। सबसे पहले मिलता है tune image, details, crop, rotate, perspective, white balance, brush, selective healing, vignette, text, curves. और उसके बाद कुछ फिल्टर्स मिलते हैं, lens blur, glamour glow, tonal contrast, HDR escape, drama, grunge, grainy, vintage, retrolux, noir, black and white frames और फेस। दोस्तों इतने सारे मिलते हैं और इस ऐप के लगातार हमें अपडेट मिलते रहते हैं जिसमें नए फीचर्स अपडेट आते रहते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं इन फीचर्स को कैसे इस्तेमाल करना है। सबसे पहला फीचर है दोस्तों ट्यून इमेज। ट्यून इमेज का तब इस्तेमाल करना है जब आपके फोटो के आपको कुछ करेक्शन करना है, जैसे ब्राइटनेस बढ़ाना है, कॉन्ट्रास्ट बढ़ाना घटाना है, तो आप इसमें इमेज को ट्यून कर सकते हैं इसके द्वारा। सबसे पहले दोस्तों सबसे आसान चीज़ यह है कि अगर आप किसी भी ऑप्शन में जाते हैं तो एकदम फास्टेस्ट आप एडिटिंग कर सकते हैं, ज़्यादा झमेला का जरूरत नहीं है। जैसे अगर आप ट्यून इमेज में जाएंगे दोस्तों तो आप बस लेफ्ट की ओर स्वाइप करेंगे तो ब्राइटनेस बढ़ जाएगी और लेफ्ट की ओर स्वाइप करेंगे तो ब्राइटनेस घट जाएगी और राइट की ओर स्वाइप करेंगे तो ब्राइटनेस जो है बढ़ जाएगी दोस्तों। तो इस तरह से इमेज को आप आसानी से ट्यून कर सकते हैं, उसके ब्राइटनेस को बढ़ा सकते हैं। लेकिन दोस्तों अब अगर मान लीजिए मैंने ब्राइटनेस को इतना पे बढ़ा लिया, अब मुझे कॉन्ट्रास्ट इसका घटाना है तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, तो बस कुछ नहीं, ऊपर की ओर ऐसे स्वाइप करना होगा और यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, brightness, contrast, saturation, ambience, highlight, shadows, warmth.
तो इस तरह से दोस्तों बहुत ही आसानी से होगी। मैंने यहाँ पे ब्राइटनेस को इतना बढ़ाया, यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट में गया उसे इतना बढ़ा दिया, फिर यहाँ पे सैचुरेशन में गया उसे इतना बढ़ा दिया, फिर यहाँ पे दोस्तों एम्बियंस में गया, हाईलाइट्स में गया, और उसी तरह से दोस्तों मैं कोई भी photo editing को आसानी से इस्तेमाल कर सकता हूँ और इसमें काफ़ी अच्छी इफेक्ट नज़र आती है। दोस्तों नीचे आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं, तो नीचे जो जो ऑप्शंस मिलते हैं यहाँ पे क्रॉस, अगर आपको ये सारे सेटिंग्स को सेव नहीं करना है तो क्रॉस कर दें। यहाँ पे मिलता है दोस्तों सेटिंग की कौन से करने हैं, वही जो आप ऊपर की ओर स्लाइड करके कर रहे थे दोस्तों, आप यहाँ पे टैप करके कर सकते हैं। ऊपर नीचे करने की स्लाइड की जरूरत नहीं है, अगर आपको स्लाइड करना पसंद नहीं तो यहाँ पे टैप करके भी सेटिंग पा सकते हैं। नीचे आपको एक हिस्टोग्राम मिलता है दोस्तों, जो कि आपके कलर के टोन को, आपके फोटो के टोन को दिखाता है कि एडिटिंग करने के बाद आपका हिस्टोग्राम व्यू कैसा है। यहाँ पे दोस्तों मिलता है इफेक्ट का बटन, अगर आप इस पे क्लिक करेंगे तो यह ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगी और सारे सेटिंग्स ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगी आपके फोटो के लिए। ऑटो एडिट है दोस्तों, यानी कि यहाँ पे देखेंगे कि जितना भी मैंने बढ़ाया घटाया था वो सब ऑटोमेटिकली फिर से एडजस्ट हो गई अपने मुताबिक, जो भी कैमरा को सही लगा कि इतना रखना चाहिए। तो मैं दोस्तों फिर से आपको बता दूं कैसे करना है, बस आपको लेफ्ट राइट अपनी उंगलियों को स्वाइप करना है या फिर अप डाउन करना है मेनू को सिलेक्ट करने के लिए, और फिर आप अपने सारे के सारे फोटोज को एडिट कर पाएंगे। यहाँ पे मिलता है दोस्तों बटन, जिससे आप देख पाएंगे कि ओरिजिनल फोटो कैसी थी। तो यहाँ पे टैप किए रहेंगे तो आपको ओरिजिनल फोटो नजर आएगी और टैप हटा लेंगे तो फिर से आपकी फिल्टर लग जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों आपकी फोटो की एडिटिंग काफी अच्छी हो सकती है। अब यहाँ पे टैप करेंगे दोस्तों तो आपकी जो फोटो है वो सेव हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों ये तो सिर्फ हुई एक टूल की बात। अब फिर से यहाँ टैप करेंगे दोस्तों तो अब आप आएंगे डिटेल्स में। अब डिटेल्स में आप क्या कर सकते हैं, तो डिटेल्स में टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है स्ट्रक्चर और शार्पनेस। अगर आप यहाँ पे टैप करते हैं दोस्तों तो दो ऑप्शन देखेंगे, स्ट्रक्चर और शार्पनिंग, और इसे आप बढ़ा घटा सकते हैं। अगर आपको स्ट्रक्चर बढ़ाना है दोस्तों तो आप देखेंगे कि स्ट्रक्चर बढ़ाने के बाद आप थोड़े से ओल्डिश टाइप के लगने लगेंगे, तो आप अपने मुताबिक इसे बढ़ा लें। स्ट्रक्चर भी एक तरह का शार्पनेस ही है दोस्तों, जिसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद शार्पनेस है दोस्तों, शार्पनिंग भी आप इसका बढ़ा सकते हैं, आपको जितना मन उतना बढ़ा सकते हैं और फिर आपकी फोटो जो है और भी अच्छी हो जाएगी। लेकिन दोस्तों ध्यान रखें इन सबको ज़रूर अपने मुताबिक करें, ऐसा नहीं कि सबका हाई कर दे, वरना आपकी फोटो काफ़ी ख़राब हो जाएगी। और उसके बाद फिर टिक पे करना है। तो दो इमेज हो गई दोस्तों। उसके बाद क्रॉप है, अगर हमें क्रॉप करना है तो क्रॉप पे कर सकते हैं। क्रॉप में ढेर सारे आपके दिए हुए हैं दोस्तों ये सब रेशियोज की किस रेशियो में करना है, sixteen ratio, sixteen is to nine free, तो ये सब कर सकते हैं दोस्तों, जो कि काफ़ी आसान है। यहाँ से रोटेशन भी कर सकते हैं, अगर आपको रोटेट करना है इमेज को, यहाँ पे टैप करेंगे तो इमेज जो है रोटेट हो जाएगी। यहाँ पे जो भी क्रॉप करना है, मान लीजिए सिक्सटीन इज टू नाइन ये पोर्ट्रेट में है तो इसे रोटेट करूंगा तो लैंडस्केप में हो जाएगी, फिर से रोटेट करूंगा तो पोर्ट्रेट में हो जाएगी। तो ऐसे हम लोग कर सकते हैं दोस्तों, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब इसे आप यहाँ से छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, आपको जितना बड़ा करना है वहाँ से आसानी से छोटा बड़ा भी कर सकते हैं और क्रॉप कर सकते हैं।
उसके बाद रोटेशन आती है दोस्तों, यहाँ से इमेज को आप रोटेट कर सकते हैं। जैसे अगर मान लीजिए ऐसे ऐसे रोटेट करना है तो आप कर सकते हैं, लेकिन यह जो रोटेशन है दोस्तों इसमें आपको पूरी इमेज जो है, इमेज रोटेशन नहीं है, ये सिर्फ अंदर की डिटेल्स रोटेशन हो रही है। इमेज रोटेशन करना है तो आपको यहाँ पे टैप करना होगा और तब जाके आपकी पूरी की पूरी जो इमेज है वो रोटेट होगी, वरना उंगलियों से ऐसे करेंगे तो आप फोटो के फिक्स कर सकते हैं कि कौन सा रोटेशन आपको चाहिए। उसी तरह से दोस्तों अगर आप यहाँ नीचे टैप करेंगे तो यहाँ पे फ्लिप कर सकते हैं, यहाँ पे दोनों एंगल में फ्लिप कर सकते हैं दोस्तों। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है दोस्तों। अब आगे बढ़ते आगे है दोस्तों पर्सपेक्टिव। पर्सपेक्टिव क्या है? तो अगर मान लीजिए आपके फोटो को एंगल को सीधा करना है, अगर मान लीजिए ऊपर की ओर करूंगा तो आप देखेंगे मेरे फोटो का एंगल चेंज हो रहा है, और उसी तरह से दोस्तों नीचे की ओर करूंगा तो देखेंगे फोटो का एंगल सेव हो रहा है। लेकिन इस photo editor की सबसे अच्छी खास बात यह है दोस्तों कि ये, ये ऑटोमेटिकली आपके कॉर्नर को फिल करती है। अगर आप किसी और photo editor पे जाएंगे और उस पर पर्सपेक्टिव पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो है साइड साइड में ब्लैक रह जाती है। मान लीजिए इसे मैं इतना घुमा दूं तो आप देखेंगे दोस्तों कि यहाँ पे जो कॉर्नर में ब्लैक बच रही है वो ब्लैक ही रह जाती है। लेकिन आप देखेंगे दोस्तों कि ये कॉर्नर को ऑटोमेटिकली कलर मैचिंग करके फिल कर देगा दोस्तों, जिससे आपकी फोटो काफ़ी अच्छी लगेगी और काफ़ी अच्छा बन जाएगी। मतलब कि कोई भी आपका कोना नहीं बचेगा जहां पे आप कुछ फिल नहीं कर सकते हैं। लेकिन यह फेसेस के साथ ना करें, अगर फेस है दोस्तों कॉर्नर में तो वो काफ़ी ख़राब हो जाएगी देखने में, ये बात सही है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों कि किस तरह का चाहिए, मान लीजिए अगर आप ऐसे कर रही है फील हो जा रही है तो ये दोस्तों स्मार्ट में है। अगर आप व्हाइट करेंगे तो सिर्फ व्हाइट कलर फील होगी और अगर आप ब्लैक करेंगे तो सिर्फ ब्लैक कलर फील होगी। तो ये दोस्तों ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है, स्मार्ट पे रखे तो ज़्यादा अच्छी लगेगी देखने में। पर्सपेक्टिव की भी अलग अलग चीज़ें हैं दोस्तों कि रोटेट करना है, अगर मान लीजिए रोटेशन पे करते हैं तो आप इस तरह की पर्सपेक्टिव कुछ चेंज कर पाएंगे रोटेशन के द्वारा। अगर आप स्केल करते हैं दोस्तों तो आप इसे बड़ा छोटा करके इसका पर्सपेक्टिव चेंज कर पाएंगे और कुछ इस तरह की आप इसकी इफेक्ट देख पाएंगे। लेकिन ये स्केलिंग उतनी अच्छी है नहीं दोस्तों, हल्का फुल्का स्केलिंग ज़्यादा अच्छी लगेगी। उसके बाद फ्री में जाएंगे दोस्तों तो आप किसी भी तरफ से इसका पर्सपेक्टिव जो है चेंज कर सकते हैं अपने फोटो का और किसी भी तरह से इसे अपने पे सेट कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है दोस्तों और यह मुझे बेस्ट एडिटिंग टूल लगी इस फोटो ऐप की, क्योंकि यह जो है अपने आप कलर मैचिंग करके फिल कर देती है आपके फोटोज़ को। नेक्स्ट क्या है दोस्तों, नेक्स्ट है वाइट बैलेंस। वाइट बैलेंस अगर आपको कंट्रोल करना है तो वही आप इधर उधर करें और वाइट बैलेंस कंट्रोल होगी, या फिर ऊपर नीचे करें तो टेम्परेचर और टिंट मिलेगा और टेम्परेचर और टिंट को आप कंट्रोल कर सकते हैं, या फिर यहाँ से आप ऑटोमेटिक एडजस्ट कर सकते हैं यहाँ पे टेम्परेचर टिंट, और यहाँ पे दोस्तों आप अपने फोटो के कलर के मुताबिक टेम्परेचर और टिंट कर सकते हैं। आपको जो भी कलर चाहिए उस कलर पे ले जाए और यह उसी कलर के मुताबिक आपके फोटो पे फिल्टर लगा देगी, जो कि अच्छी लगती है। उसके बाद और क्या है दोस्तों, तो उसके बाद है ब्रश। अब ये ब्रश क्या है, तो ब्रश में आपको मिल जाता है ढेर सारे ब्रशेस। जैसे मान लीजिए अब आपको यहाँ पे कलर हटाना है तो आप यहाँ पे ऐसे करेंगे तो आप देखेंगे फेड हो जाएगा। सिर्फ एक पोर्शन का जिस पॉइंट का आपको कलर हटाना है यहाँ से ब्रश से कर सकते हैं, या फिर एक्सपोजर बढ़ाना है घटाना है जो भी करना है दोस्तों यहाँ पे जैसे एक्सपोजर 0.7 पे है तो मैं यहाँ पे बढ़ा दूँ 1.0 पे, तो आप देखेंगे दोस्तों कि जो फेस है वो वाइट हो गई। तो ये ब्रशली दोस्तों ब्रश के द्वारा आप कहीं भी आप एक्सपोजर बढ़ा घटा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं।
टेम्परेचर बढ़ा घटा सकते हैं दोस्तों, जैसे टेम्परेचर 10 पे, अब मैं टेम्परेचर यहाँ पे माइनस टेन पे कर दूं तो आप देखेंगे दोस्तों कि और भी वाइट हो जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों आपको एक पर्टिकुलर चीज़ का अगर एडिटिंग करना है अपने फोटोज़ में तो वो ब्रश अच्छे से काम कर जाएगी। उसी तरह से सैचुरेशन भी बढ़ा घटा सकते हैं दोस्तों। आप देखेंगे मैं अगर सैचुरेशन बढ़ा दूँ तो आप देखेंगे कि वापस से जो है मेरा कलर जो है येलोइश हो गया, जो कि बहुत ही ख़राब हो गई देखने में। अब यहाँ पे मिलता है दोस्तों आई का बटन। ये आई का बटन बताएगा कि आपने कहाँ कहाँ एडिटिंग किया है, कलर में दिखा के रेड कलर आ जाएगी, जहाँ से दिखा देगा कि आपने कहाँ कहाँ पे एडिटिंग किया है। तो अगर आपको एडिटिंग इरेज करना है तो वापस से आप उसी रेड कलर पे जाकर के इरेज कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी काम करती है। और उसी तरह से यहाँ से आप देख सकते हैं कि पहले कैसी थी और अब कैसी हो गई। उसके बाद और क्या है दोस्तों, तो अब मिलता है सेलेक्टिव टूल। अब यहाँ पे दोस्तों आप सेलेक्टिव टूल में आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप मान लीजिए आपको नाकों के कलर को बदलना है तो आप यहाँ पे नाक पे जाएंगे और नाक पे बी लिखा जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों बी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अलग-अलग काम कर सकते हैं, जैसे ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट और सैचुरेशन तीनों सिर्फ उस पॉइंट का क्लिक कर सकते हैं दोस्तों। जो भी उस कलर का होगा दोस्तों, उस चीज़ के कलर का जो भी चीज़ होगा उसका आप कलर चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे सी है दोस्तों कॉन्ट्रास्ट, अब मैं यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट बढ़ाऊँ तो आप देखेंगे मेरे टी शर्ट का जो कलर है वो घटेगा बढ़ेगा। तो उस कलर की चीज़ों के कॉन्ट्रास्ट सिर्फ बढ़ा सकते हैं उस फोटो ऐप में, जो कि काफ़ी स्मार्ट टूल है दोस्तों और काफ़ी अच्छी लगती है देखने में। उसी तरह से दोस्तों ऊपर नीचे करके हम लोग ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट सब कुछ बढ़ा घटा सकते हैं, जो भी हमें मन है दोस्तों वो हम लोग कर सकते हैं। मान लीजिए मुझे चारों तरफ के फोटो के ब्राइटनेस बढ़ा देने हैं और बाकी सिर्फ अपने फेस पे ब्राइटनेस कम रखना है, तो ये भी कर सकता हूँ दोस्तों, जो कि बहुत ही अच्छी एडिटिंग में काम करती है। तो दोस्तों ये सब जो टूल्स है ये काफ़ी अच्छी काम कर रही है और वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है तो मैं ज़्यादा अब लंबा बताऊंगा नहीं, बस आसानी से बता दूंगा कि हीलिंग टूल से आप काफ़ी ज़्यादा हील कर सकते हैं, लेकिन हीलिंग टूल उतनी अच्छी काम नहीं करती। उसके बाद दोस्तों विग्नेटे आता है, विग्नेटे से आप पूरे ब्लैक या फिर वाइट आप पूरे बॉर्डर पे पा सकते हैं। उसके बाद टेक्स्ट आता है दोस्तों, कुछ भी लिख सकते हैं और टेक्स्ट का बहुत ही अच्छा दिया हुआ है, अलग-अलग तरह के स्टाइल्स दिए हुए हैं टेक्स्ट के, जो कि आप इसमें लगा सकते हैं या फिर उन्हें रोटेट कर सकते हैं या फिर उनके ओपेसिटी या कलर भी चेंज कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है दोस्तों। उसके बाद है कर्व्स। अगर आप कर्व्स में जाएंगे तो यहाँ पे टोन, जैसे आप एडोब फोटोशॉप यूज़ करते होंगे तो आपको पता होगा कि ये कर्व जो है काफ़ी अच्छा काम करती है, आपको जिस तरह का भी टोन चाहिए आप आसानी से इस कर्व से पा सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी एडिटिंग टूल है दोस्तों। कर्व में भी अलग अलग कलर मिलते हैं कि आपको किसका कर्व बढ़ाना है, रेड का, ग्रीन का, ब्लू का, तो यहाँ से आरजीबी कलर को आप कंट्रोल कर सकते हैं दोस्तों, जो कि आपके फोटो को और भी अच्छा बढ़ा सकती है। या फिर ऑटो एडिटिंग में जा करके यहाँ पे जिस तरह का भी आपको कलर चाहिए वहाँ पे कर्व सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो थी टूल्स की बात। अब फिल्टर्स की जल्दी से बात कर लेते हैं। तो फिल्टर्स में सबसे पहले मिलता है लेंस ब्लर। अगर आप लेंस ब्लर से एडिट करते हैं तो ये बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर मान लीजिए आपको सिर्फ फेस रखना है या फिर कोई भी चीज़ रखना है तो यहाँ पे आप इसको यूनिफॉर्मली नहीं दोस्तों, आपको जिस तरह का मन है उस तरह का आप इसे एडिट कर सकते हैं। इस सर्किल को जैसा फेस है दोस्तों वैसा इसको एडिट करके यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर इसे रोटेट करना है तो इसे रोटेट भी कर सकते हैं दोस्तों। आपके फेस जिस तरह से एडिटिंग में है वैसा आप यहाँ पे कर सकते हैं, या फिर और उस चीज़ के दोस्तों बढ़ा घटा सकते हैं, मतलब कि बहुत ही अच्छे से एडिट होती है। तो मैं ज़्यादा वक्त लेगा नहीं, बस आप यहाँ पे देख लीजिए कि इसे एडिट कैसे करना है, समझ लीजिए, और यहाँ पे आप बहुत सारे काम कर पाएंगे या फिर यहाँ से आप बहुत सारे चेंजेस कर सकते हैं। उसके बाद ग्लैमर ग्लो आता है दोस्तों। ग्लैमर ग्लो में आप अलग-अलग फिल्टर्स लगा सकते हैं, ग्लो कर सकते हैं और यहाँ पे फिल्टर्स बढ़ा घटा सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है देखने में। उसी तरह से बहुत सारे फिल्टर्स है दोस्तों। टोनल कंट्रास्ट में अपने टोन, एच डी आर में एच डी आर टाइप का फोटो बना सकते हैं, ड्रामा, ग्रंज, ग्रेनी में ग्रेनी टाइप का, vintage, retrolux, noir, black and white frames, face, ये सब चीज़ें हैं दोस्तों। फ्रेम्स में भी अगर आप लगाएंगे तो आप यहाँ पे फ्रेम्स के भी साइज़ को बढ़ा घटा सकते हैं, बस लेफ्ट और राइट स्वाइप करके। ये सब चीज़ें हैं दोस्तों जो कि इस photo editing tool में मिलता है। तो दोस्तों इस photo editing में आखिर कमी किस चीज़ की है, तो पहले मैं बता देता हूँ कि फेस स्पॉटलाइट क्या है। अगर आप फेस स्पॉटलाइट में जाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपके फेस को रिकॉग्नाइज कर लेगी, आपके आईज को, ईयर्स को, हर चीज़ को ऑटोमेटिकली रिकॉग्नाइज कर लेगी और फिर उस चीज़ के पर्टिकुलर चीज़ के कलर चेंज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आईज वन है, यहाँ पे आईज पे जाऊँ तो ये मेरा ऑटोमेटिकली आईज को रिकॉग्नाइज कर लेगी और फिर मैं यहाँ से सिर्फ अपने आईज के ब्राइटनेस बढ़ा घटा सकता हूँ। जैसा आप देख पा रहे होंगे कि मेरी आईज की जो ब्राइटनेस है वो बढ़ घट रही होगी, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा फोटो, क्लियर फोटो चाहिए आपके आईज को रिकॉग्नाइज करने के लिए। और अभी यह डेवलपमेंट मोड में है तो ये बहुत ही उतनी अच्छी यह काम अभी नहीं हुई है। यहाँ पे दोस्तों आई क्लियरिटी में जाएंगे, टॉप ऊपर से नीचे स्लाइड करके आई क्लियरिटी में जाएंगे तो आप देखेंगे कि आई जो है मेरी काफ़ी ज़्यादा कलर चेंज हो गई होगी। आप देख सकते हैं दोस्तों आई पे गौर करें कितनी चेंज हो रही है जब मैं लेफ्ट से राइट स्वाइप कर रहा हूँ, और सिर्फ और सिर्फ आई हो रही है दोस्तों, जो कि काफ़ी अच्छी लग रही है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि मैंने अपने आई को बहुत ही अच्छा बना लिया है दोस्तों। तो इस तरह से आप बहुत ही अच्छा इसमें सेटिंग कर सकते हैं। इसमें मिलता है आई, स्किन, फेस, तो आपकी जो सेल्फी को और भी अच्छी बना सकती है ये फिल्टर्स। उसी तरह से बहुत सारे सेल्फी फिल्टर्स है इसमें जो कि आप देख ले दोस्तों। तो आज का हमारा इस वीडियो में बस इतना ही रहने देता हूँ, पंद्रह मिनट का वीडियो हो गया दोस्तों। इसमें आखिर कमी किस चीज़ की है, तो कमी सिर्फ एक ही चीज़ की है कि आप इसमें डबल एक्सपोजर नहीं सेट कर सकते, मतलब दो फोटो को एक साथ कंबाइन नहीं कर सकते हैं, डबल एक्सपोजर नहीं कर सकते, बैकग्राउंड चेंज नहीं कर सकते। लेकिन ये एक सिंपल photo editing tool है जिसमें काफ़ी ज़्यादा एडवांस फीचर्स हैं, मतलब कि photo editing के बहुत ही ज़्यादा एडवांस फीचर्स हैं जो मैंने किसी भी photo editing app में अभी तक नहीं देखा है दोस्तों। तो दोस्तों मैं हूं शाहरुख और आज का हमारा ये वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोस पर लाइक्स एंड कमेंट करें। थैंक यू दोस्तों।